Buying shovels इस क्वेश्चन पे आपको एन आइटम्स खरीदने हैं और एन आइटम्स को खरीदने के लिए एक शॉप है जहाँ पर एग्जैक्टली आइटम्स तो नहीं मिलते, लेकिन आइटम्स पैकेजेस में मिलते हैं। ठीक है, टोटल वहाँ पर के पैकेजेस हैं, के पैकेजेस में मल्टीपल आइटम्स हो सकते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, लेट सपोज आपको ट्वेल्व आइटम खरीदने होते और उसे खरीदने के लिए आपके पास चार पैकेजेस हैं। ठीक है, तो ये पहला पैकेज, दूसरा, तीसरा और चौथा। ठीक है, ये पैकेजेस में कितने कितने आइटम्स होते हैं, तो वन टू थ्री फोर ऐसा कुछ। ये पहला आइटम, इसमें दो आइटम, तीन आइटम और चार आइटम। ठीक है, ये सीक्वेंस में बढ़ते जाते हैं वन टू थ्री फोर ऐसे। तो अगर आपके पास टोटल चार पैकेजेस हैं तो पहले पे वन टू और थ्री फोर, राइट, ये सभी आपके पास पैकेजेस अवेलेबल हैं। अब आपको करना क्या है, देखो आप बेसिक बेसिकली इन सभी में से किसी एक पैकेज को चूज करोगे। ठीक है, लेट सपोज आपने टू वाले को चूज कर लिया, राइट। तो इसमें बेसिकली इस पैकेजेस के मल्टीपल इंस्टेंसेस है, या फिर बोल सकते हो कि इस टाइप का ना आपके पास इन्फिनाइट पैकेज है शॉप में बेसिकली। तो आप जितने बार चाहो इस टू वाले पैकेज को खरीद सकते हो। ठीक है, इसमें अगर दो आइटम्स हैं तो अगर आपने इसका एक्स एक्स पैकेजेस खरीदे हैं ऐसे, तो आपके पास टू एक्स आइटम्स हो जाएंगे, राइट। अगर आप ये वाले थ्री वाले को खरीदते हो तो यहाँ पर तीन आइटम्स हैं, इसके अगर आपने वाई पैकेजेस खरीदे या फिर दो पैकेज या चार चार पैकेज खरीदे आपने इस टाइप के, तो आपके पास टोटल ट्वेल्व आइटम हो गए, राइट। एग्जैक्टली आपको यही करना है। देखो अब किसी भी पैकेज के मल्टीपल टाइम्स खरीदोगे उसे, ठीक है, और वो जो भी काउंट था बेसिकली उसी को मिनिमाइज करना है। एक बार फिर से देखते हैं इसे। बेसिकली अगर मैं वन वाले पैकेज को खरीदूंगा, मुझे टोटल ट्वेल्व बंदे चाहिए, ट्वेल्व आइटम चाहिए, राइट। तो वन पैकेज वाले को मुझे बारह बार खरीदना पड़ेगा, राइट, तभी ट्वेल्व आइटम्स पूरे पूरे हो पाएंगे। टू पैकेज वाला, टू पैकेज वाले को मुझे टोटल छः बार खरीदना पड़ेगा, तो बारह आइटम्स हो पाएंगे। थ्री पैकेज चार बार खरीदना पड़ेगा तो ट्वेल्व आइटम होंगे, और फोर पैकेज वाले को मुझे तीन बार खरीदना पड़ेगा तो ट्वेल्व आइटम हो पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर बेसिकली पैकेज के आइटम्स का काउंट है और यहाँ पर काउंट अमाउंट ऑफ पैकेज है। ठीक है, राइट। तो आपको क्या करना है, ऐसे of course multiple in multiple solutions बन सकते हैं, राइट। ये जो काउंट है बेसिकली आपने कितने पैकेज खरीदे हैं, आपको इसको मिनिमाइज करना है। तो मिनिमम यहाँ पर तीन था, यही आपका आंसर है। आपको ये नहीं बताना कि आपने कौन सा पैकेज को खरीदा है, कितने आइटम्स वाला पैकेज खरीदा है, आपको ये नहीं बताना। आपको सिर्फ ये बताना है कि जो भी पैकेज आपने खरीदा था आपने उसे कितने बार खरीदा है, राइट। और ये बंदा मिनिमम होना चाहिए, मिनिमम नंबर ऑफ पैकेजेस आपने खरीदा सच दैट आपके पास ट्वेल्व आइटम आ चुके हैं। इसे कुछ और मल्टीपल टेस्ट केसेस के लिए देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल पाँच टेस्ट केसेस हैं। पहले वाले पे n इक्वल्स टू एट, आपको एट आइटम्स खरीदने हैं और k equals to seven, basically one two three ऐसे करते हुए सात तक के आपके पास पैकेज हैं, ठीक है। तो आप कौन एट आइटम्स कैसे खरीद सकते हो आप, देखो पैकेज आइटम और पैकेज काउंट पीसी, ठीक है। पैकेज आइटम अगर एक बंदा है, एक आइटम है, तो आपको आठ पैकेजेस खरीदने पड़ेंगे, आठ आइटम्स मिल जाएगा आपको, राइट। दो पैकेज में अगर दो आइटम्स हैं तो आप चार खरीदोगे, एट बन जाएगा। थ्री से तो आप कोर्स नहीं बना सकते, थ्री थ्री वाले पैकेजेस आप कितने बार भी खरीद लो, आपके पास एट आइटम कभी भी नहीं होगा, राइट। थ्री खरीद के तीन आइटम्स हो सकते हैं, सिक्स हो सकते हैं, नाइन हो सकते हैं, राइट, एट नहीं होगा। फोर, फोर वाले आपको दो आइट-, दो पैकेजेस खरीदने पड़ेंगे तो एट आइटम्स हो जाएगा, राइट। तो बेसिकली यही इतने ही सॉल्यूशंस बनते हैं इस पर, राइट। फोर के बाद सिक्स से भी नहीं बनेगा और सेवन से भी नहीं बनेगा काम, ठीक है। तो इसमें अगेन आप क्या करोगे, तो जो पैकेजेस का काउंट है, आपने आठ पैकेज खरीदा, चार खरीदा, दो खरीदा, इन सभी में से दो वाला मिनिमम है, राइट। तो इसका आंसर दो हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पर से आंसर भी ले आऊँ, ये रहा, राइट। पहला आंसर टू बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। ऐसे ही एट वन आपको आठ आइटम खरीदना है और पैकेज सिर्फ एक ही वाला है, ठीक है। तो आपको वन इंटू एट ही करना पड़ेगा, इसको आठ बार खरीदना पड़ेगा तभी एट हो पाएगा, ठीक है, राइट। सो अभी इसे हम सॉल्व कैसे करेंगे, देखो बेसिकली हम करते क्या हैं, अब मुझे मेरे पास एन है कुछ, लेट सपोज ट्वेल्व, और के है लेट सपोज फाइव, ठीक है। तो कुछ ऐसा करना है कि यार पैकेजेस में जो आइटम्स हैं उसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा पैकेजेस का काउंट, मैंने कितने पैकेजेस खरीदे हैं, और ये इक्वल होगा एन के, ठीक है। लेकिन अगेन ये मल्टीपल ऐसे इक्वेशंस आ सकते हैं, राइट, सेटिस्फाई करने वाले। मुझे इसको मिनिमाइज करना है।
इसको मिनिमाइज करो और यहाँ पर जो पैकेजेस का आइटम है, ये पैकेजेस का आइटम वन से लेकर के फाइव तक ही हो सकता है, राइट। ये जो पी आई है ये वन से लेकर के less than equals to K तक, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं पी आई और पी सी इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एन बना रहा हूँ तो ये दोनों बंदे जो हैं ये एन के फैक्टर्स होंगे, राइट। ये दोनों ही एन के फैक्टर्स हैं, ठीक है। और अगर ये दोनों एन के फैक्टर्स हैं तो ये दोनों ही या तो स्क्वायर रूट ऑफ एन और स्क्वायर रूट ऑफ एन के इक्वल होंगे, या फिर एक बंदा छोटा होगा स्क्वायर रूट ऑफ एन से, एक बंदा छोटा होगा कोई भी, लेस देन इक्वल्स टू कर सकते हैं, लेस देन इक्वल्स टू, और दूसरा जो है वो greater than equals to square root of N होगा, ठीक है। अभी हम लोग एग्जैक्टली इस चीज़ का फायदा उठाने वाले हैं। आ, मुझे इस टाइप के जितने भी इक्वेशंस एग्जिस्ट करते हैं, राइट, इन सभी को देखने के लिए वन से लेकर के स्क्वायर रूट ऑफ एन तक ट्रैवल करने की जरूरत है। इस टाइप के मैं सभी इक्वेशंस को फाइंड आउट कर लूँगा और सभी इक्वेशन में अगर मैं ट्रैवल कर रहा हूँ तो मैं इसका मिनिमम वैल्यू भी निकाल सकता हूँ, राइट। तो अभी एग्जैक्टली यही काम करते हैं। क्वेश्चन में यहाँ पे एन और के इस फंक्शन को दे दिया गया है, राइट। हमें यहाँ पे क्या करना है, तो वन से लेकर के आई इक्वल्स टू वन से लेकर के I is less than equals to square root of N, तो यहाँ पर आई इंटू आई कर सकते हैं, आई प्लस प्लस, और अगर n modulo I equal equal to zero है तो आई उसका एक फैक्टर है, राइट। यहाँ पर आई की जगह पी आई पैकेजेस पे जो आइटम है, ठीक है, तो पी ऑफ आई मुझे मिल गया, या फिर आप, आप इसे एक फैक्टर बोल सकते हो, ठीक है। पी ऑफ आई पहला फैक्टर है और दूसरा P C equals to N upon P I, ठीक है। आपको दो फैक्टर्स मिल चुके हैं, पी आई और पी सी, ठीक है। लेकिन एक्चुअली ये नाम देना सही नहीं है, इसे ए और बी बोलते हैं, ए और यहाँ पे बी, ठीक है। ए कॉमा बी दो फैक्टर्स मिल गए हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो ये आपको एन ला के दे देंगे, राइट। अभी ना मैं ये दोनों कंडीशन चेक कर लूँगा। मुझे क्या चाहिए, मुझे पी सी की वैल्यू चाहिए, राइट, मिनिमाइज करना है इसे मुझे। तो जब भी पी ऑफ आई इन दोनों में से basically A into B equals to N, A और बी में से अगर ए जो है वो इस रेंज पे लाई करता है तो मैं मान लूंगा कि पी सी बेसिकली बी है, ठीक है। अगर ए इस रेंज पे लाई करता है तो बी को मिनिमाइज कर दूंगा, और अगर बी इस रेंज पे लाई करता है तो मैं ए को मिनिमाइज कर दूंगा, ठीक है। ये कंडीशन जो सेटिस्फाई करेगा उसके कॉम्प्लीमेंट को मिनिमाइज करना है, राइट। तो एक आंसर बना लेते हैं यहाँ पे, आंसर बहुत ही मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे रख देंगे उस पर एक्चुअली मैक्सिमम वैल्यू एन ही हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर चेक कर लेंगे, अगर ए जो है a is less than equals to k, ठीक है, ए अगर वैलिड है तो answer equals to math dot min answer comma k, answer comma b, ठीक है। अगर ए रेंज पे था तो मैंने बी की मिनिमम वैल्यू ले लिया, और अगर b is less than equals to k है तो फिर से math dot min answer comma b a, ठीक है। ए रेंज पे था तो बी को ले लिया, बी रेंज पे था तो ए को ले लिया, राइट। आंसर अभी जो है ना वो बिल्कुल मिनिमाइज हो चुका होगा, यहाँ पर से मैं उसे रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। अगेन यहाँ पर मैंने मैक्सिमम वैल्यू पे एन को क्यों लिया है, देखो यहाँ पर जो के है ना वो एटलीस्ट वन होगा ही होगा, मतलब greater than equals to one होगा, ठीक है। तो अगर ये greater than equals to one है तो आप हमेशा ये काम कर सकते हो, पैकेज आइटम पे वन रख दिया, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया पैकेज काउंट, तो आपको एन पैकेजेस लगेंगे तो ही एन आएगा, राइट। तो बेसिकली पैकेजेस का काउंट एन एग्जिस्ट करेगा ही करेगा हमेशा, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर एन ले लिया मैक्सिमम वैल्यू। और अगेन इस कोड की कॉम्प्लेक्सिटी ये यहाँ पर वर्क करेगा या नहीं करेगा, तो बेसिकली हर टेस्ट केस के लिए आप स्क्वायर रूट ऑफ एन के लिए काम करते हो, राइट। यहाँ पर जो एन है वो वर्स्ट कंडीशन पे ten raise to power nine हो सकता है, ठीक है। तो इसका जो स्क्वायर रूट ऑफ एन है ये आपको around three into ten raise to power four इतने के अराउंड वैल्यू होगी इसकी। और इस टाइप के टोटल हंड्रेड टेस्ट केसेस हो सकते हैं, test cases equal to hundred, right. तो ओवरऑल कॉम्प्लेक्सिटी जो है ना वो hundred times three into ten raise to power four या फिर three into ten raise to power six, और इतने का काम ऑफकोर्स हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चल जाना चाहिए, राइट। इसको रन करके वेरीफाई करते हैं। B might not have been initialized, n upon a, ठीक है, यहाँ पे सही आ रहा है ये। इसको सबमिट करके ट्राई करते हैं। सेकेंड।
राइट, ये एक्सेप्टेड आ रहा है, ये करेक्टली वर्क कर रहा है।